हम तो आज नहीं तो कल मर ही जाएँगे, पर ऐसे है कि कोई और चीजें उभरेंगे नहीं हमारी जैसी, है ना? हमारे जैसे जो असामाजिक तत्व है वो नहीं उभरेंगे जी दोबारा कि इन्वेस्ट।
लॉरेंस ये भी।
राम राम सभी को। आज की ये वीडियो LAWRENCE BISHNOI के INTERVIEW के ऊपर है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम LAWRENCE BISHNOI के INTERVIEW में बोली गई उन बातों के ऊपर गौर करेंगे जो आप में से बहुत सारे बहन भाइयों ने नहीं सुनी होगी, क्योंकि ये बातें मेन INTERVIEW में से शायद काट दी गई थी। हमारे को जब ये मिली तो हम इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन को प्रेस कर सकते हो, ताकि हमारे द्वारा अपलोड की हुई वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। हमारे चैनल के ऊपर आपको ऐसी वीडियोस और देखने को मिलती रहेगी। तो अभी आज के टॉपिक के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले बात LAWRENCE BISHNOI के पहले INTERVIEW की करते हैं, उसके बाद हम दूसरे INTERVIEW में बोली गई बातों के ऊपर बात करेंगे। LAWRENCE BISHNOI ने अपने INTERVIEW के अंदर बोला था कि सिद्धू मूसेवाला का पाँच छह मर्डर केसों में रोल था। हमारे मरने वाले तो सिर्फ दो थे, विक्की मिड्डूखेड़ा और गुरलाल बराड़, लेकिन उससे कभी थाने के अंदर बुलाकर किसी ने पूछताछ नहीं की। जब विक्की मिड्डूखेड़ा की हत्या हुई थी तो विक्की मिड्डूखेड़ा के बड़े भाई ने इसके ऊपर एलिगेशन लगाए थे, लेकिन इसको फिर भी कभी थाने के अंदर नहीं बुलाया और ना ही पूछताछ की। अगर पहले ही पूछताछ हो जाती तो विक्की और गुरलाल के केस में जो गुनहगार बाहर भाग गए हैं शायद वो ना भाग पाते और उनको सजा मिल जाती। इसके बाद LAWRENCE BISHNOI ने सलमान खान के ऊपर बोला कि सलमान खान ने मेरे को ऑफर दिया था, जब जोधपुर जेल के अंदर गया था तब इसने पैसे देने की बात कही थी, लेकिन मैंने पैसे लेने से मना कर दिया था। मैं चाहता हूं कि बस ये मेरे बिश्नोई समाज से माफी मांग ले, मेरे को पैसे पूसे नहीं चाहिए। अगली बात LAWRENCE BISHNOI ने अपने छोटे भाई ANMOL BISHNOI को लेकर बोली। ये बात सच में दुख भरी थी, क्योंकि LAWRENCE BISHNOI ने बोला कि मेरे को तो 21 साल की उम्र में जेल के अंदर डाला था, लेकिन मेरे छोटे भाई अनमोल को तो 18 साल की उम्र में ही जेल के अंदर डाल दिया था और उसके ऊपर 18 मुकदमे लगा दिए गए थे। वो 4 साल जेल के अंदर बंद रहा और 22 साल का होकर निकला। मेरे भाई के ऊपर झूठे केस लगाए गए हैं सिर्फ मेरे चक्कर में, उसकी किसी भी केस के अंदर कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है, फिर भी उसने सजा काटी, वो भी 4 साल। जब उसकी जमानत होने वाली थी तो उससे एक दिन पहले उसके ऊपर मर्डर केस लगा दिया गया। जब वो बाहर आया तो उसे फर्जी पासपोर्ट पर बाहर भेजा, क्योंकि यहाँ तो उसकी हर केस में इन्वॉल्वमेंट डाल रहे थे। मेरे भाई के ऊपर सारे झूठे केस लगे हैं। तो ये जो बातें थी ये पहले INTERVIEW में LAWRENCE BISHNOI ने बोली थी। अब हम दूसरे INTERVIEW पर आते हैं। दूसरे INTERVIEW में LAWRENCE BISHNOI ने बोला कि पुलिस ने कभी भी मेरे को सुधारने का प्रयास नहीं किया, बिगाड़ने का जरूर किया है। कभी मेरे नाम पर झूठा केस डाल देते हैं, कभी मेरे साथ वाले की पिटाई कर देते हैं, कभी कुछ कभी कुछ, लेकिन कभी सुधारने का कोई प्रयास नहीं किया आज तक। इसके बाद LAWRENCE BISHNOI ने बोला कि हिंदुस्तान की हर एजेंसी ने मेरे से पूछताछ कर ली, सिर्फ एक ईडी रह गई है, इसके अलावा सारी की सारी एजेंसी ने मेरे से पूछताछ कर ली।
मैं पांच स्टेट की जेलों के अंदर रह चुका हूं, हर जगह घूम लिया, हर जगह का पानी पी लिया। मैं अंदर आया था सिर्फ एक यूनिवर्सिटी के लड़ाई झगड़े के केस में और अंदर से ही मेरे ऊपर सारे केस लगे हैं। अब बताओ ये मेरा फॉल्ट है या फिर सिस्टम का फॉल्ट है। इसके बाद LAWRENCE BISHNOI ने ऐसी बात बोली जिसको सुनकर LAWRENCE BISHNOI के फैंस जरूर भावुक हो जाएंगे, क्योंकि LAWRENCE BISHNOI ने कहा कि हम तो आज है कल मर जाएंगे, कोई पता नहीं, या तो एनकाउंटर हो जाएगा या फिर हमारी विरोधी गैंग मौका पाकर हमको मार देगी। लेकिन एजेंसी इस बात की जरूर जांच करे कि मैं जेल के अंदर बैठा बैठा इतना बड़ा गैंगस्टर कैसे बन गया। आज मैं हूं, कल मेरी जगह कोई और ना फंस जाए इसमें। इसलिए इस चीज की एजेंसी जरूर जांच करे कि एक यूनिवर्सिटी के केस में अंदर गया लड़का इतना बड़ा गैंगस्टर कैसे बन गया। तो ये जो बातें थी ये LAWRENCE BISHNOI ने अपने INTERVIEW के अंदर बोली थी। हो सकता है आप में से कुछ बहन भाइयों ने ये बातें ना सुनी हो, क्योंकि मेरे ख्याल से ये बातें मेन INTERVIEW में से काट दी गई थी। आप कमेंट करके जरूर बताना कि आपने इनमें से कौन सी बात पहले नहीं सुनी थी और आपका इस पूरी वीडियो के ऊपर क्या कहना है वो विचार भी आप कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताना। तो आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही, मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। जय बजरंगबली, जय श्री राम, धन्यवाद।